नमस्कार, मैं रवीश कुमार। प्रधानमंत्री मोदी ने जिस टेंपो का जिक्र किया था कि उसमें नोट भरकर अंबानी और अदानी कांग्रेस को भेज रहे थे, लगता है वो टेंपो मिल जाएगा। फाइनेंशियल टाइम्स में आज जो खबर छपी है उसे पढ़कर इस बात की कल्पना की जा सकती है कि वो टेंपो घटिया क्वालिटी का कोयला ढोने में लगाया गया होगा। खराब कोयला बेचकर सरकार से बढ़िया क्वालिटी का दाम लिया जा रहा है।
साथियों, रवीश कुमार ने अडानी के जो कोयला कांड हुआ है, फाइनेंशियल टाइम ने उसको कवर किया है। अडानी ने जब चैनल खरीदा था तो कहा था वो चाहते हैं कि फाइनेंशियल टाइम्स की तरह उसको उस व्याख्याति पर ला करके खड़ा कर दें। लेकिन आप देखिए जो हिंदुस्तान के अखबार, हिंदी अखबार हैं, उनमें गोबर का छापा, गोबर छापा जा रहा है। लेकिन फाइनेंशियल टाइम जिस तरह से वो चाहते थे फाइनेंशियल टाइम की तरह आना, उसी फाइनेंशियल टाइम ने 25 की 25 रिपोर्ट अभी तक उनके ऊपर छाप रखी है। उन्होंने किस तरह से घोटालेबाजी की है, किस तरह से चीज़ों को बना करके रखा है। साथियों, इस रिपोर्ट में रवीश कुमार ने साफ साफ बताया कि फाइनेंशियल टाइम्स साफ कह रहा है कि किस तरह से अडानी ने खराब कोयले को सही दामों में, अच्छे कोयले के दामों में भारत की सरकार को बेच रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाने की कोशिश कर रहे हैं।
फाइनेंशियल टाइम्स के पत्रकार डैम मैक्रम, क्रिस कुक और जॉन रीड के साथ साथ ओसीसीआरपी की यह खोजी रिपोर्ट दुनिया के कई अखबारों में भी छपी है। कहानी का सार यह है कि अदानी समूह ने कथित रूप से निम्न गुणवत्ता के कोयले को भारत की सरकारी पावर यूटिलिटी को साफ ईंधन वाली महँगी दरों पर बेचा। अखबार ने लिखा है कि इस जानकारी से अदानी समूह पर लग रहे भ्रष्टाचार के आरोपों में पर्यावरण का एंगल भी आ गया है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि साफ हवा के अधिकार को ताक पर रखकर अदानी समूह ने बम्पर प्रॉफिट कमाया है। अखबार ने लिखा है कि अदानी द्वारा फ्रॉड की आशंका है।
उन्होंने वीडियो में कवर करते हुए रवीश कुमार ने कहा है कि जिस तरह से खराब कोयले के द्वारा बिजली बनाई जा रही है उससे प्रदूषण भी हो रहा है। जो प्रदूषण अच्छे कोयले से कम होता है, कोयला कम, खपत कम होती है, खराब कोयले की वजह से ज़्यादा कोयले की खपत होती है, प्रदूषण बढ़ता हुआ चला जाता है और जो बिजली होती है वो महँगाई दर बढ़ती चली जाती है। इसको किस तरह से उन्होंने कवर किया, इस वीडियो को देखिए, फिर इस पर हम बात करते हैं।
खराब क्वालिटी का कोयला बेचकर एक नंबर कोयला का दाम सरकार से लिया गया, इसकी आशंका जाहिर की गई है। बिजली पैदा करने के लिए एक नंबर कोयला इसलिए खरीदा जाता है ताकि पर्यावरण को नुकसान ना हो और कम कोयले में अधिक ऊर्जा का उत्पादन हो। इसके लिए सरकार ज्यादा पैसे देती है और आपको महँगी बिजली मिलती है। लेकिन खराब क्वालिटी के कोयले से जब बिजली पैदा की जाती है तब ज्यादा से ज्यादा कोयला जलाना पड़ता है, जिससे हवा में प्रदूषण भी बढ़ता जाता है।
साथियों, आपने रवीश कुमार की वीडियो देखी कि उन्होंने किस तरह से अडानी के इस कांड को उजागर किया, जो फाइनेंशियल टाइम उसके ऊपर 25 रिपोर्टें टोटल तैयार कर चुका है। हिंदी अखबारों में आपको देखने को मिलेगा ही नहीं, क्योंकि हिंदी अखबार गोदी मीडिया हो चुके हैं, उनमें सिर्फ गोबर छप रहा है।
साथियों, इसी बात को लेकर के राहुल गांधी ने भी कैसे इन बातों को सामने रखा था जब मोडानी वाली बात आई थी और उस कांड की बात हुई थी। राहुल गांधी की वीडियो को ट्वीट करते हुए पिछले सुप्रिया श्रीनेत ने जो बात रखी, इस बात को समझिए और वीडियो में राहुल गांधी क्या कह रहे हैं इस बात को आप पहले देखिए।
इसको अच्छी तरह देखिए। Financial Times of London. This story would bring down any government. This is direct theft by a man who has been protected again and again and again by the Prime Minister of India. पहले हमने बीस हजार करोड़ रुपए की बात की थी और सवाल पूछा था ये पैसा किसका है। अब पता लगता है बीस हजार करोड़ का फिगर गलत था, उसमें बारह हजार करोड़ और ऐड हो गए हैं, तो अब टोटल फिगर बत्तीस हजार करोड़ का हो गया है। अदानी जी इंडोनेशिया में कोयला खरीदते हैं और जब तक वो कोयला हिंदुस्तान पहुंचता है उसका रेट बदल जाता है, डबल हो जाता है। ऐसे तकरीबन बारह हजार करोड़ रुपए अदानी जी ने हिंदुस्तान की जनता के पॉकेट से निकाला है। बिजली के दाम बढ़ते जा रहे हैं और अदानी जी ओवर इनवॉइसिंग करते हैं। तो याद रखिए, जैसे ही आप स्विच दबाते हो, चाहे वो बल्ब हो, पंखा हो, बिजली का पंप हो, याद रखिए अदानी जी के जेब में सीधा पैसा जा रहा है और अदानी जी की रक्षा नरेंद्र मोदी कर रहे हैं।
साथियों, आपने रिपोर्ट में देखा कि किस तरह से राहुल गांधी साफ बता रहे थे, मोदी की सरकार को सचेत कर रहे थे कि किस तरह से अडानी ये घपला कर रहे हैं। किस तरह से उन्होंने बताया कि जो बीस हज़ार करोड़ रुपए था उसकी बात थी, लेकिन बारह हज़ार करोड़ रुपए उसमें और ऐड हो गया। किस तरह के अलग कंट्रियों से कोयला जो अडानी कंपनी मंगा रही है उसको अलग रेट पर भी, उसके महंगे रेट पर भी ला करके यहाँ हिंदुस्तान की सरकार को बेचा जा रहा है। किस तरह से चूना लगाने का काम किया जा रहा है हिंदुस्तान की सरकार को, और मोदी सरकार चुपचाप खामोश बैठी हुई चूना लगने दिया जा रहा है। आखिर क्यों लगने दिया जा रहा है? क्यों? क्योंकि वो तो मोडानी है। क्योंकि मोदी की सरकार नहीं, मोडानी की सरकार चल रही है, पीछे से उनका हाथ उनके ऊपर रखा हुआ है।
गौतम अदाणी ने जब एक न्यूज चैनल खरीदा तब उन्होंने कहा कि वे उस चैनल को फाइनेंशियल टाइम्स जैसा बनाना चाहते हैं, यानी उनके मन में इस अखबार को लेकर काफी इज्जत होगी। लेकिन यह भी नियति का ही खेल है कि इसी अखबार में जून 2023 से लेकर अभी तक अदाणी समूह के कथित कारनामों को लेकर 25 खबरें छप चुकी हैं। मुझे पता है आपके घर हिंदी का थर्ड क्लास अखबार आता है, आप वर्षों से उसे पढ़ते जा रहे हैं। उसे आज ही फेंक दीजिए और इन 25 खबरों को पढ़कर अनुमान लगाइए कि पत्रकारिता कैसी होनी चाहिए।
साथियों, इस बात को समझिए, राजनीति शुरू हुई थी टेम्पो टेम्पो से लेकर के, अब टेम्पो से आकर के किस तरह से कोयले में परिवर्तित हो चुकी है, इस बात को आप समझिए। साथियों, हर चमकती चीज सोना नहीं होती और हर गुजराती गांधी नहीं होता, इस बात को आप बखूबी जानते हैं। और किस तरह से देश में सारी परिस्थितियों को आप देख रहे हैं कि सरकारी कंपनियों को किस तरह से निजी हाथों में सौंपते चले जा रहे हैं। और ये जो कोयला कांड हुआ, ये आज की बात नहीं है, ये पिछले सालों से भी, पिछले समय से भी लोग इस पर अलग-अलग मुद्दे पर बात करते रहे हैं। फाइनेंशियल टाइम भी अलग-अलग रिपोर्ट छापता रहा है, राहुल गांधी ने भी इस मुद्दे को उठाया है, संसद में भी उठाया और बाहर भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, लेकिन मोदी जी इस पर बात करना ही नहीं चाहते, लोकसभा में भी नहीं और बाहर भी नहीं, ना ही कोई इस पर जांच की जा सकती है। क्यों नहीं जांच की जा सकती, ये सवाल खड़ा होता है, क्योंकि हर जगह पर तो ईडी और सीबीआई पहुंच जाती है छापा मारने, ईडी यहाँ पर क्यों नहीं पहुंचती, इन बातों को क्यों नहीं रखती, किस तरह से सारी चीजें उनके साथ खड़ी हो चुकी हैं। साथियों इस बात को समझिए। आप गोदी मीडिया की बात करेंगे तो इन रिपोर्टों को कोई बात नहीं करेगा। क्यों नहीं बात करेगा? क्योंकि उनके सर्वोकर्ता तो वही हैं, उनके मालिक तो वही हैं। जिस कंपनी को, जिस कंपनी को खरीद करके वो फाइनेंशियल टाइम बनाना चाहते थे, वही फाइनेंशियल टाइम उनके खिलाफ किस तरह से उनकी रिपोर्ट तैयार करके दे रहा है, इस बात को आप समझिए। जब वो कह रहे थे कि फाइनेंशियल टाइम जैसा अखबार न्यूज़ हमें बनाना है, तो वो अपनी मन में तो मानते ही हैं ना कि फाइनेंशियल टाइम एक निष्पक्ष और सही तरीके से खबरें पहुंचाता है। तो जब वही फाइनेंशियल टाइम उनके लिए रिपोर्ट छाप रहा है तो इसको वो क्यों ट्वीट करके नहीं बताते हैं कि किस तरह से फाइनेंशियल टाइम पूरी निरंकुशता के साथ सारी सच्चाइयों को उजागर करने के लिए सक्षम है और हम भी उस चैनल को उस आधार पर लेकर के जाएंगे।